वेल यार, भले ही आपको फीफा देखना हो, क्रिकेट देखना हो या फिर प्ले स्टेशन पे गेम्स खेलने हो, एक projector ना इन सारे एक्सपीरियंस को 10x कर देता है बिकॉज वहां पर जो स्क्रीन साइज है वो आपको 100 इंचेस से लेके 200 इंचेस तक की मिल जाती है, तो आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस काफी ज्यादा अच्छा हो जाता है। ऑल्दो इसके अलावा अगर आप स्कूल वगैरह या अपनी क्लासेस के लिए कोई projector लेना चाहते हो ताकि आपके स्टूडेंट्स वगैरह को काफी अच्छे से आप पढ़ा पाओ या फिर ऑफिस पर्पज के हिसाब से, इस वीडियो को डेफिनेटली पूरा जरूर देखना। वैसे तो लिस्ट के सारे projector फुल एचडी आते हैं, कुछ कुछ आपको 4K एक्सपीरियंस भी दे देंगे। बाकी इन todays video मैं आपको बताने वाला हूँ top 5 best projectors in india 2023 जो कि 10 से 15 हजार के आ जाते हैं। अब अगर आप ETetra Hub पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन उसको दबा देना। बाकी गाइस चलिए let's get started. Guys top 5 projectors की लिस्ट में नंबर 5 पे जो projector आता है ये आपको मिलता है ZEBRONICS की तरफ से ज़ेब पिक्सा प्ले 15। या ZEBRONICS की तरफ से ये जो projector है ना, वैसे तो जब लॉन्च हुआ था तब काफी ज्यादा हाइप थी इसकी एंड अभी भी ना कई लोग इसको रिकमेंड करते हैं, बट मेरे को इसका प्राइस इसके वैल्यू से थोड़ा ज्यादा लगा। वैसे आपको ये जो projector है ना एंड्रॉइड सपोर्ट के साथ मिल जाता है। मीनवाइल स्मार्ट projector है, यहाँ पर वाईफाई ब्लूटूथ दोनों का सपोर्ट मिल जाएगा आपको। फुल एचडी 1080p का आपको रेजोल्यूशन मिल जाता है। बाकी मीरा कास्ट मिलता है, एयरप्ले सपोर्ट मिलता है। कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात करूं तो 3400 ल्यूमन की ब्राइटनेस मिलती है। यार ये जो ब्राइटनेस है ना ये डिपेंड करती है आपकी नीड पे। लाइक आप बिल्कुल नाइट में अंधेरा करके कोई मूवी देखना चाहते हो या गेम्स वगैरह खेलना चाहते हो, उसमें आप 2000 ल्यूमन का भी एक projector लोगे अच्छे से काम कर जाएगा। बट बात करें क्लासेस की या स्कूल्स की जहां पर ज्यादा अंधेरा नहीं होता, लाइक डे लाइट में आप projector को यूज करते हो तो कम से कम 3-4 हजार ल्यूमन्स की ब्राइटनेस होनी चाहिए आपके projector में। बाकी इसमें आपको 30,000 आवर्स का लाइफ स्पान मिलता है। यार ये जो है ना ये सबसे मेन पॉइंट है किसी भी projector को लेने से पहले, जितना ज्यादा से ज्यादा आवर्स का लाइफ स्पेन आप लेते हो ना आपका projector उतने लंबे समय तक चलता है। यहाँ पर आपको HDMI सपोर्ट मिल जाता है, दो USB स्पीकर मिलते हैं इसके साथ एंड रिमोट कंट्रोल मिल जाता है। आपको यहाँ पर जो प्रोजेक्शन है ना अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस 1.5 मीटर से लेके 5.5 मीटर तक रखना होगा, तब ये 100 से लेके 450 सेंटीमीटर तक का आपको प्रोजेक्शन साइज दे देता है, जो कि इंचेस में अगर मैं बात करूं तो मैक्स टू मैक्स 180 इंचेस तक का प्रोजेक्शन मिलेगा आपको projector को दूर रखने के बाद। अब गाइस ओवरऑल ये जो projector है ना लगभग 15-16 हजार रुपए का मिलता है अमेज़न पे, जो कि फेयर प्राइस नहीं है। लाइक अगर ये projector आपको 12,000 11,000 के आसपास मिल जाए ऑफलाइन मार्केट में या फिर अमेज़न पे इसका प्राइस कम हो जाए, देन आप डेफिनेटली इसको ले सकते हो। Now guys here comes the fourth one which is XElectron C9 Plus। या देखो projectors ना काफी सारे ब्रांड्स बनाते हैं एंड डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स के नाम आपने सुने होंगे। मीनवाइल भले ही आपको ब्रांड समझ ना आए बट ये जो projector है ना इन्होंने काफी अच्छा बनाया एंड काफी अच्छा परफॉर्म करता है एंड फेयर प्राइस लेते हैं ये। आपको यहाँ पर फुल एचडी रेजोल्यूशन ही देखने को मिलता है, एंड्रॉइड 9 का सपोर्ट मिलता है, वाईफाई ब्लूटूथ दोनों का ऑप्शन मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर आपको इनपुट मिलता है VGA, AV and HDMI तीनों के थ्रू। लाइक आपको बेस्ट क्वालिटी चाहिए तो आपको HDMI से इनपुट देना होगा। USB पोर्ट्स मिलते हैं और आउटपुट मिल जाता है। टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात करूं तो 4200 ल्यूमेंस की ब्राइटनेस मिलती है आपको, जो कि यार मोर देन इनफ है। लाइक इतनी अगर ब्राइटनेस मिल रही है ना तो आप इसको हर एक तरीके से यूज कर सकते हो। मैक्स प्रोजेक्शन आपको 200 इंचेस का मिलता है एंड इसका जो लाइफ स्पैन है वो 60,000 आवर्स की मिल जाती है, जो कि मोर देन इनफ है। वारंटी की बात करूं तो एक साल की मैन्युफैक्चरिंग वारंटी मिल जाती है आपको। यार ये जो ब्रांड है ना projectors के मामले में लगभग 11-12 साल पुराना ब्रांड है। आफ्टर सेल सर्विस भी काफी अच्छी देते हैं। प्राइस की बात करूं, ये projector आपको मिलेगा थर्टीन थाउजेंड रुपीज में ऑन अमेज़न। ओवरऑल इसका जो बिल्ड है प्लास्टिक में ही आता है। प्रोजेक्शन चेंज करने के लिए आपको नॉब मिल जाता है। At number four you can check this one. Now guys here comes the third one which is Verilux projector. यार ये जो projector है ना स्पेशली क्लासरूम वगैरह के लिए काफी अच्छा है, या फिर आपको मैचेस वगैरह देखने हो, यहाँ पर भी आपको सेम 1080p रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। वाईफाई, ब्लूटूथ, यूएसबी, एंड्रॉइड सारा सपोर्ट मिलता है आपको। आपको यहाँ पे डॉल्बी ऑडियो सपोर्ट मिलेगा एंड मीराकास्ट एंड एयरप्ले दोनों का सपोर्ट मिल जाता है। बात करूँ आईओएस में तो उसमें भी आप इसको कास्ट कर पाओगे। आपको यहाँ पर इनबिल्ट एंड्रॉइड नहीं देखने को मिलता, बट हाँ एंड्रॉइड फोन से कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पर भी जो आपको प्रोजेक्शन मिलता है वो लगभग 200 इंच का मिल जाता है 16 फीट के आसपास रखने के बाद। बाकी इसका जो प्राइस है वो काफी कम निकल के आता है, अराउंड 8800 रुपीज के आसपास मिलता है। यार अगर आपको एंड्रॉइड या फिर स्मार्ट projector से कोई मतलब नहीं है, आपको सिर्फ प्रोजेक्शन के लिए क्लासरूम वगैरह के लिए कोई projector लेना है ऑफिस पर्पस के हिसाब से, देन आप डेफिनेटली इस वाले को चेकआउट कर सकते हो। काफी कम प्राइस में आ जाता है, ओवरऑल वैल्यू अच्छी देता है। Now guys here comes the second one, जो कि आपको EGate का i9 Pro Max मिल जाता है। यार EGate की तरफ से ये जो projector है ना ओवरऑल इसका बिल्ड है काफी अच्छा निकल के आता है। 4500 ल्यूमेंस की आपको ब्राइटनेस मिल जाती है, 210 इंचेस तक का आप प्रोजेक्शन इस पे कर सकते हो एंड 1080p native full HD resolution मिल जाता है। सपोर्ट की बात करूं तो आपको 4K ultra HD support मिलता है। टीवी स्टिक कंपेटेबल है। लाइक इसमें दो तीन वेरिएंट्स आते हैं, एक आपको एंड्रॉइड मिलता है, एक नॉर्मल मिलता है। एंड्रॉइड वाला लगभग 12000 के आसपास आता है। अभी मैं बात कर रहा हूँ नॉर्मल वाले की। आप चाहो तो इसमें टीवी स्टिक लगा के इसको एंड्रॉइड बना सकते हो। बाकी वीजीए, HDMI, USB सबका सपोर्ट मिल जाता है। तीन तीन वॉट के दो स्पीकर्स मिल जाते हैं। यार ओवरऑल ये जो projector है ना बाकी तीन projectors के मुकाबले काफी अच्छा परफॉर्म करता है एंड कम प्राइस में भी आ जाता है। इसकी जो ब्राइटनेस है 4500 ल्यूमेंस तक की मिलती है आपको, जो कि लिटरली काफी अच्छी है। 1500:1 हाई कॉन्ट्रास्ट रेशियो मिलता है, बाकियों में आपको 1000:1 मिल जाता है। लैंप लाइफ की बात करूं तो वो आपको 30,000 आवर्स की मिलती है। इसके साथ भी आपको एक साल की वारंटी मिलती है। इसका i9 Pro Max full HD version आपको मिलता है eight thousand nine hundred ninety one rupees में एंड एंड्रॉइड वर्जन आपको मिलता है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में। बट मैं आपको कहूंगा एंड्रॉइड वर्जन ना लेके आप इसका नॉर्मल वर्जन लो जो, जो कि 9000 के आसपास आता है एंड एक टीवी स्टिक अलग से खरीदो सो दैट आपको लैग इश्यूज नहीं मिलेंगे। Now guys here comes the last and the best one, जो कि आपको अगारो की तरफ से अगारो का AG60S मिल जाता है। यार अगारो का ये जो projector है ना फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ ही आता है। 2000 प्लस ल्यूमेंस की आपको ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है एंड 40,000 आवर्स का लाइफ स्पैन मिलता है, जो कि अबव द एवरेज है। एस्पेक्ट रेशियो की बात करूं वो आप फोर इस टू थ्री या फिर सिक्सटीन इस टू नाइन कुछ भी रख सकते हो। मैक्स रेजोल्यूशन आपको टेन एट्टी पे मिलता है। एंड बात करें प्रोजेक्शन साइज की तो यहाँ ना एक अच्छी बात यह है कि आप कम डिस्टेंस में ज्यादा प्रोजेक्शन साइज अचीव कर सकते हो। लगभग 5 फीट पे रखने के बाद आपको 120 इंचेस तक का प्रोजेक्शन मिल जाता है। बेसिकली ये जो projector है ना होम पर्पस के हिसाब से काफी बढ़िया है। लाइक वहां पर इतनी जगह नहीं होती कि आप इसको 16 फीट दूर जाके रखो। यहाँ पर आपको दो एच पोर्ट्स मिलेंगे, यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा, VGA, AV, SD card support सब कुछ मिलता है। आप यहाँ पर प्ले स्टेशन वगैरह से इसको कनेक्ट कर सकते हो। यार ओवरऑल एंटरटेनमेंट पर्पस से ये जो projector है काफी अच्छा है। ऑल्दो आपको ऑफिस पर्पस के हिसाब से चाहिए वो भी काम अच्छा निकाल देता है। यहाँ पर आपको एट जीबी की इंटरनल मेमोरी देखने को मिल जाती है, इनबिल्ट वाईफाई भी मिलता है। बाकी इसकी प्राइस की बात करूं टेन थाउजेंड रुपीज निकल के आती है, वन ईयर वारंटी मिल जाती है आपको। गाइस ओवरऑल कंक्लूजन की बात करूं ना तो अगर आपका बजट कम है आठ नौ हजार रुपए के आसपास, EGate या फिर Verilux दोनों में से कोई भी ले सकते हो। दोनों ही नॉन एंड्रॉइड projector है, एंड्रॉइड नहीं मिलता उसमें आपको। बट आपको एंड्रॉइड वाला चाहिए तो मैंने तीन बताए, अगारो, XElectron या फिर ZEBRONICS, जिनमें से सबसे best and value for money निकल के आता है अगारो। नहीं तो आप XElectron ले सकते हो। ऑल्दो जो ZEBRONICS है ना वो थोड़ा सा महंगा निकल के आता है। हाँ अगर आपको सस्ते में मिल जाए तो आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। बाकी गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, नीचे कमेंट्स में मेरे को बताओ इनमें से कौन सा projector आप लेने वाले हो या ऑलरेडी ले चुके हो। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी ही किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।